तो अब तक आपने देखा कि मैं थोड़ी दिनों बाद सर्वर में लोगिन होता हूँ और भाई लोगिन होने के साथ ही मेरे सामने अभिशिक खड़ा होता है और जो कि मेरा वेट कर रहा होता है ताकि जब भी मैं लोगिन हूँ और वो मेरे को मार दे तो ऐसे ही वो मुझे मा मैं संब य्यार देते हैं फिर मैं आरेन से थोड़ा समान मांगता हूं दिना अरभाई पिशे थे वे एमर्जेंसी के लिए एंडर चेस्ट में समान पहली बचा यहां suppress न IO मुझे थोड़े आए इक डायमन की swords JACKby और भाई फिर उसके हाथ हन्मपला में वीकन आता है मतलब उसने एंडर चेस्ट में बीकन छुपा腳 रखा था और फिर यार बीकन के बारे में मैं आर औरन से पूझता हूं तो आरन घबरा जाता है और मेरे सामने कि आर एन उस वाली संपी की तरफ जा रहा था तो फिर यार मैं भी चला गया उस संपी की तरफ कि हार दिन क्या करने गया था वाँ पर मैं देखता हूं कि यार यह तीनों आपस में मिले हुए हैं और अब आगे आरेन तुने मुझे दोका दिया मैंने कभी नहीं सोचा था कि तू ऐसा कर सकता है हम तो शुरू से एक साथ थे तुमने यह बहुत बुरा किया अब मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं अब आरेन तू तो गया मतलब तू बचेगा नहीं और यार यार यह दोनों मिलके मार र अब आजो मैं तुम्हारूंगा भाई आरेन के आर्मर के साथी अब यार इतनी कम हैलते मेरे फूड भी नहीं है सब जल्दी नीवे को पकड़ो अभी उसकी कम एच्पिय इसलिए भाग रहा है येस इनकी यहां से फूड मिल गया भाई इतन करेक्ट टाइमिंग पे मिला है अरे जाएगा का आएगा तो नहीं चाही यह यहां पे स्पिरिट ब्रिजिंग कर रहा है अरे नीचे गिरते ही से मार देना अरे ये बैट पे को देगा इसको पकड़ो जल्दी तुम मुझे ऐसे कभी नहीं मार सकते हो डीवे तु बचेगा नी अरे यार मेरी भी अच्पी लो हो रही है अभी यार बहर बहर मेरी दू एच्पी हो जाती है मेरे हाई रान आर्मर की विज़े से फ्यूश इसे छोड़ियो बच्चा है कितना भी दूर चले जाए अभी यार मेरी दू एच्पी और फ्यूश तो फीचे ही नी छोड़ रहा अभी उन दोनों को मेरी लोकेशन नी बता और अभी मैने उन दोनों को पीचे छोड़ दिया तो जब तक उन्हें मेरी लोकेशन नी बता तब तक एक वाटर वकेट बना लेते हैं और अब दोने ही हाथ चुके हैं एक साथ भाई ये क्या है यार इनकी दो स्वाड पड़ती है मेरी डो एच्पी हो जाती है अब इनसे भागने ही पड़ेगा कैसे भी प्रोटेक्शन दे देगा उसको यार ये दोनों मेरा पीचा छोड़ने वाले नी हैं भाई फाइनली एक जगे मेली जहांपे मैं सास ले सकता हूँ और यार ये प्यूश भी यहांपे आने वाला है और यार अच्छा हुआ आरेन यहांपे है नहीं त्योंकि उसका नेट नहीं चल रहा और नहीं ये तीनों मिलके में को मारते हैं प्यूश नीवे को ढूंड यहीं गई होगा हमसे बचरा होगा पानी के अंदर भाई शिट अच्छ हो यहाँ पे एक जगे है यार फाइनली मैं यहाँ से बाहर जा सकता हूँ इतनी तेर से हम पानी के अंदर ही थे और यार फॉफली वो यहाँ पर ना है मैं कुछ जल्दी से यहाँ से निकलना होगा क्योंकि भाई वो जल्दी से जल्दी यहाँ पे आते ही होंगे तो फाइनली मैं यहाँ से बाहर तो आ चुका हूँ और यह दोनों आपी नीचे ही है अरे यह राप्यूश अब तू बचेगा नहीं कि यहाँ मेरे आइरन आर्मर की वज़े से यहाँ मेरे को इतना ज्यादा डेमेज जा रहा है ना भाई देखो यहाँ हाफ अटाग यहाँ में को बागना है जल्दी से तो अभी मैं यहाँ तो आच चुका हूँ और शायद उने मेरी लोकेशन भी नहीं पता और अभी मेरे आर्मर की एच पी देखो मतलब आलमोस तूटने को हो गए है और यार फिर भी मैंने उन दोनों से पूरे वार के अंदर फाइट कर ली और आरेन को तब पूरे वार के अंदर नैटी नहीं चला बट यार ये बात तो है मैं अपने Iron Armor से उन तीनों को नहीं मार सकता बट बदला तो मैं जरूर लूँगा तो फिलाल के लिए मुझे अपने वाले भेश पे जाना है क्योंकि भई यहाँ पे ये तीनों मेरे को ढूंड सकते हैं यार हम उन तीनों को PVP से तो नहीं मार सकते बट हम मारेंगे उन्हें ट्रैप बनाकर बट यार ये ट्रैप मैं बाद में मनाने वाला हूँ क्योंकि भई इस सर्वर के अंदर अभी सब के सब ऑनलाइन हैं और ये ट्रैप मैं उन्हें की जगे पे बनाने वाला हूँ तो जब यार सर्वर में कोई भी नहीं होगा तब हम लॉगिन होंगे और तब ही ये ट्रैप बनाने वाले हैं तो अभी मेरे इलावा सर्वर में कोई भी नहीं हैं और अब हम ट्रैप बनाने वाले हैं तो उससे पहले जल्दी से अपने लिए एक iron pickaxe बना लेते हैं तो अभी main जगे पे चलते हैं तो अभी मैं SMP की main जगे पे तो आ चुका हूँ और मैं अपना वाला trap न यहां बनाऊंगा हाँ ये खाफी सई जगे रहेगी उन्हें बुलाने की और हमारे trap के बीच में यार ये क्या dripstone का काम आ रहा है इसको जल्दी से हटाते हैं तो अभी यार जल्दी से अपने trap बनाते हैं तो trap के उपर का हिस्सा तो बन चुका है अब बस हमें नीचे killing area बनाना है तो फाइनली भाई मेरी पिकेक्स भी तूट चुकी है और यार भाई अब बस यहां पर मेरा killing chamber ready भी हो चुका है और यार अब मैं चाहूँ तो यार इसे bedrock वाला trap भी बना सकता हूँ बट यार bedrock वाला trap बनाने के लिए एक तो पहले नीचे तक डिक करना पड़ेगा तो उसमें बहुत ज्यादा time लग जाएगा और bedrock को भी तोड़ना पड़ेगा उसके इंदर भी piston चाहिए होगा तो अब यार में पास इतना time नहीं है क्योंकि यार वो लोग कभी भी login हो सकते है उसका idea नहीं है यार मिलको कभी भी login हो सकते है खेर अभी पानी की मदद से उपर चलते हैं तो अभी में ऊपर आ चुका हूँ और यार यह देखो मतलब यह कितना गहरा है और अभी में को TNT चाहिए होंगे क्योंकि मैं वहीं पे TNT भी लगाने वाला हूँ तो TNT के लिए चाहिए होता है gunpowder और यार gunpowder तो इनके XP farm से ही मिल जाएगा तो अभी मैं आ चुका हूँ XP farm पे और यार अभी तो spawn नहीं हो रहा है कोई और चेस्ट के अंदर तो भाई अभी थोड़ा gunpowder है ही तो यार जितना gunpowder है उसको तो लही लेते हैं और यार थोड़ी देर में तो यह creepers भी spawn होने लगेंगे अभी इतनी देर से यह XP farm को किसी ने use नहीं किया है न तो इसले कोई spawn भी नहीं हो रहा है तो यार उतनी देर में मैं sand collect कर लेता हूँ तो जल्दी से बनाते हैं एक shovel और यार यहां से में को एक shield भी मिल चुकी है जो कि यार बहुत ही बढ़िया हो गया war में काम आएगी तो अभी मैंने sand तो collect कर लिया है तो जल्दी से बनाते हैं TNT और इनकी chest में में को बहुत सारा iron मिला है तो यार iron को smelting पे लगाते हैं और अभी में को जितना भी iron मिला है मैं उससे बहुत सारी bucket बनाने वाला हूँ क्योंकि अभी में को वहाँ पे लावा भी चाहिए TNT के नीचे और यार इन लोगे के पास तो नैदर पोटल नहीं है तो यार में को अपनी वाली जगे पे जाना पड़ेगा तो अभी जल्दी से चलते हैं नैदर में तो मैं यहाँ पे लावा पूल के पास तो आच चुकाऊं तो यार जल्दी से सारा लावा हम ले लेते हैं तो मैं नैदर से तो आच चुकाऊं और में भी water bucket भी नहीं है जो मैं नीचे जा सकूँ तो यार अब मैं जहूंगा कैसे शिट भाई अब लगता है मेरेको अपने ब्लॉक लागा कि जाना पड़ेगा ले एक सेकिंड इतना ज़ादा डेमज कैसे हो रहा है अच्छा मैंने आइरेन आर्मर पहना यह था लो भाई तब ही मैं इतना ज़ादा डेमज हो रहा है तो अब मैं नीचे तो आज चुकाऊं और यहां पर मेरे को यार लावा लगाना है तो अभी मैंने लावा तो लगा दिया है और अभी मैं TNT लगा देता हूँ अरे यार दो TNT तो कम पड़ चुके हैं तो यार अभी मैं उसको उपर जाकर लेकर आते हैं तो यार मैं XP फाम के पास तो आज चुकाऊं और यार यहां पर कोई स्पॉन तो नहीं हो रहा है अभी तो यार मैं को लगते हैं धोड़ी दिर मैं कोई AFK करना ही पड़ेगा तो यार पांच-दस मिंट AFK के बाद देखो भाई यहां पर आ चुके हैं इतने सारे क्रीपर और जॉम्बी मी है तो देखते हैं यार चेस्ट के अंदर गन पाउडर तो है जादा नहीं आया वर ठीक है इससे बनी जाएगा तो अभी मैं TNT लेकर भी आ चुकाँ तो अब जल्दी से नीचे चलते हैं और मैं यहां पर दोनों TNT लगा देता हूँ और यार मैं स्टोन भी लेकर आया था ताकि मैं प्रेशर प्लेट बना सकूँ ताकि हो जैसी नीचे आए तब यह TNT अपने आपी वर्स्ट हो जाए तो अभी मैंने सारे प्रेशर प्लेट तो लगा दिये और यार अब मैं को बहुत समल के उपर जाना पड़ेगा क्योंकि भाई अभी कुछ भी अगर कोई सबी ब्लोक नीचे गिरता है ना तो फिर सारे TNT अपने आपी बर्स्ट हो जाएंगे तो बहुत समल के मैं उपर तो आच चुका हूँ और अब हमारा पूरा ट्रैप रेडी है अब बस उन्हें यहाँ पे लाकर फसाना है और यार मेरा आर्मर भी पूर टूटने को हो रहा है तो इसलिए मैं एक नया आर्मर भी बना देता हूँ तो अब बेट करते हूँ उनके सर्वर में आने का तो अभी थोड़ी देर में ये थीनों सरवर में लॉगिन हो चुके है और यार देख सकते हो मेरे सामने ही है तीनों तो अभी इनके पास चलते हैं ये रा नीवे पकड़ो इसे यार ये लोग फिर से मुझे साथ मिलके मार रहे हैं यार फिर से में दो एच्पी पे आ चुका हूँ तो यार जली से मुझे अपने प्लैन की तरफ बढ़ना पड़ेगा जाओ। भाई यार अभिशेक आग्या और यार यार ये मर पी गैँ अभिश शह थो पार रहे हिआ यादाश नीचे गिरादिया ये फिर कुमें छरूर प्लै ये विल्ल गिरा थे ये यार ये बिडाभी नीचे चलागيعा यार ये हैं नीचे लाभ वहे हैं जो कि निफे मैं तेर को छोड़ूगा नियभी शेक अर्प्यूश कहां गए और यह मैं कहां गिर रहा हूं और आर्र ने नीचे गिर चुका है मतलब। यह तीनो मेरे ट्रैप के अंदर फस गय और यह रहे तीनो भाई कैसा लग़ा है तीनो को मरके अच्छा जो तुम तीनोंने मिलके मुझे फसाया हो कुछ नहीं अच्छा जो तुम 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 तुम